हेलो, राधे राधे, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो बहुत ही यूजफुल है, जिसके थ्रू आप अपने रोज के काम बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही कम समय में कर पाएँगी। तो चलिए इन यूजफुल टिप्स को देखते हैं और वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। मेरी पहली टिप यहाँ पर जूतों को रखने की है। हम लोग क्या करते हैं, एक जोड़ी जूता इस तरह से बॉक्स में करके रख देते हैं और वो काफी स्पेस भी लेती हैं। तो हम लोग ऐसा क्या करें जिससे हम लोग एक ही जगह पर ढेर सारे जूते भी रख सकें और वो चीजें हम लोग के एक जगह पर मिल सके। तो आप लोग क्या करें, आप लोग एक बॉक्स में एक जोड़ी जूते ना रख करके इस तरह से दो या तीन जोड़ी जूते आराम से रख सकती हैं। तो यहाँ देखिए, मैंने पहले एक जोड़ी जूता रखा था, उसके बाद उसी बॉक्स में मैंने तीन जोड़ी जूते अच्छे से रख दिया है। ये जूते बहुत ही अच्छे से एक जगह आ जाते हैं और बहुत ही आसानी से हम लोग को मिल भी जाते हैं। ऐसा नहीं है कि इनको अलग बगल ढूंढना भी पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए जूते अच्छे से आ गए। ऐसा होता है ना कि हम लोग एक जोड़ी जूते, दो जोड़ी जूते, सारे जूते अलग अलग बॉक्स में रखेंगे तो ये काफी स्पेस भी लेती हैं और इनको हमें अलग अलग रखना भी पड़ता है। ऐसे तीन जोड़ी जूते जब एक साथ रखेंगे तो हम लोग की जगह की भी बचत होगी। अगली टिप मेरी यहाँ पर छाते को लेकर के है। बरसात के टाइम हम लोग तो अच्छे से छाते को यूज भी कर लेते हैं और उनको उठा के रख भी देते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, छाता रखने से पहले उसका पानी भी अच्छे से निकालने के बाद और अच्छे से धूप दिखाने के बाद भी रखते हैं, तो उसमें जब दोबारा यूज करते हैं तो अजीब सी बैड स्मेल आती है। तो आप लोग एक काम जरूर करिए, जब भी आप छाता रखिए तो जो घर में हम लोग टेलकम पाउडर यूज करते हैं, कोई भी पाउडर आप यूज कर सकती हैं। तो आपको क्या करना है, छाते को अच्छे से खोलना है और पूरे छाते में एक एक परत में अच्छे से इसमें पाउडर पाउडर डाल देना है। पाउडर डालने के बाद आपको क्या करना है, अच्छे से हाथ से रफ भी कर देना है। इससे ये होगा कि पाउडर छिड़कने के बाद आप छाते में पूरी तरह से रफ करेंगी तो पूरे छाते में अच्छे से पाउडर आ जाएगा और उसमें से जो बैड स्मेल आती है वो पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी। तो आप लोग जरूर देखिएगा जब भी हम लोग ऐसा छाता रख देते हैं तो उसमें से बहुत ही खराब स्मेल आती है। जैसे ही हम लोग छाता खोलते हैं और बिल्कुल गंदी स्मेल आने की वजह से बहुत ही गंदा लगता है। लेकिन आप लोग इस तरह से पाउडर लगा के रफ करके जब रखेंगी तो हम लोग के छाते से बिल्कुल भी बैड स्मेल नहीं आएगी। आप छाते को इस तरह से अच्छे से बंद कर दीजिए और बंद करने के बाद आप लोग एक चीज जरूर करिएगा, इसको किसी भी पॉलीथीन में पैक करके बिल्कुल भी मत रखिएगा। आप घर में इस तरह के मोजे हम लोग के बेकार पड़े रहते हैं। आप लोग मोजा मोजे के अंदर इस तरह से जब छाते को रखेंगे तो इसमें थोड़ी थोड़ी हवा भी जाती रहेगी। पॉलीथीन में रखेंगे तो उसमें किसी प्रकार की हवा नहीं जाएगी तो इसमें से बैड स्मेल आएगी। तो आप लोग देखिए इस तरह से इसको मोजे से अच्छे कवर करके ही इसको अच्छे से रखें। अगली टिप मेरी यहाँ पर मिर्ची को लेकर के है। मिर्ची तो बहुत तरीके हैं काटने के। हम लोग क्या करते हैं, ज्यादातर घर में चाकू से ही फटाफट मिर्ची काटते हैं, लेकिन इस समय जाड़े का ठंड का मौसम है, क्या होता है हम लोग के हाथ में लग भी जाती है और बहुत दिक्कत भी होती है मिर्ची काटने में और जलन भी हम लोग के होती है। तो घर में इस तरह का देखिए पिज्जा कटर तो सभी लोगों के यहाँ होता है। तो बस आपको क्या करना है, इस तरह से मिर्ची को लेना है, पिज्जा कटर की हेल्प से अच्छे से कट कर लेना है।
तो यहाँ देखिए, वैसे तो हम लोग क्या करते हैं, चाकू की हेल्प से एक ही मिर्चा काट पाते हैं, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी भी मिर्चा काटना हो तो आप लोग फटाफट पिज्जा कटर से उठा के अब बहुत ही जल्दी इस मिर्चों को अच्छे से कट कर पाएँगी। तो यहाँ पर देखिए, मैंने चार मिर्ची अच्छे से लगा के उसके बाद पिज्जा कटर से अच्छे से कट लिया, कट कर लिया। ज़्यादा टाइम भी नहीं लिखा, लगा और बहुत ही अच्छे से हम लोग के मिर्चे भी कट हो गए। तो आप लोग जब पिज्जा कटर से काटेंगी तो हम लोग के जो जलन वगैरह होती है वो बिल्कुल भी नहीं होगी और बहुत ही अच्छे से कम समय में हम लोग के मिर्चें कट जाते हैं। हाथ में भी जो जलन होती है या कट वगैरह लग जाते हैं या मिर्ची हम लोग को काटना पड़ता है तो आप लोग आगे से जब भी मिर्ची काटें तो हाथ में जलन बिल्कुल भी ना हो, पिज्जा कटर की हेल्प से ही काटें। अगली टिप मेरी यहाँ पर वॉशिंग मशीन को लेकर के है। वॉशिंग मशीन में कपड़े हम लोग अच्छे से धुल लेते हैं, लेकिन ऊपर से उसका अच्छे से ख्याल नहीं रख पाते हैं और धूल गर्दा वगैरह इसमें आ जाती है। तो आप लोग महीने या दो महीने में अच्छे से वॉशिंग मशीन की सफ़ाई ज़रूर कर लिया करें, जिससे इसमें धूल गर्दा वगैरह कुछ भी ना आए। आप लोग हाथ में इस तरह से मोजा पहनिए और अच्छे से जितनी भी गर्दा इस वॉशिंग मशीन में ऊपर आ गई है तो आप लोग अच्छे से इसकी हेल्प से साफ़ करेंगी तो फटाफट हम लोग के जो वॉशिंग मशीन है ऊपर से साफ़ हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मैंने मोजे को गीला कर लिया है ताकि थोड़े बहुत भी जो दाग धब्बे वॉशिंग मशीन में लग गए हैं तो वो छूट जाए। हम लोग के हाथ में जब मोजा पहन के करेंगे तो हम लोग के हाथ में लगा लगेगी भी नहीं और बहुत ही आराम से और कोने कोने में जाके हम लोग वॉशिंग मशीन की अच्छे से सफ़ाई कर सकेंगे। तो देखिए थोड़े बहुत जो दाग लगे थे मैंने इस मोजे की हेल्प से अच्छे से इसको साफ़ कर दिया है। और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, फटाफट हम लोग की वॉशिंग मशीन साफ़ हो जाती है और देखने में गंदी भी नहीं लगती। ऐसे हम लोग कपड़े धोते हैं लेकिन वॉशिंग मशीन का ख्याल नहीं रख पाते हैं। तो आप लोग मोजे से महीने में दो तीन बार महीने में एक बार तो इस तरह से ज़रूर सफ़ाई कर लीजिए कर लिए। ये बहुत ही यूजफुल टिप्स है, आप लोग ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और एक चीज़ और है, हम लोग क्या करते हैं, जब वॉशिंग मशीन में कपड़े धोते हैं तो इस तरह से इसमें पानी निकलता है। हम लोग क्या करते हैं, कपड़े धो लेते हैं और तुरंत रबड़ को उठा के तुरंत टांग भी देखते हैं। तो आप लोग ये सब बिल्कुल मत करें। इसमें जो पानी रहता है, अगर हम लोग ऐसे ही पानी भरा इसे टांग देंगे तो ये वॉशिंग मशीन को खराब भी कर सकती है। आप लोग करीबन आधे घंटे तक इसका पानी अच्छे से निकल जाने दीजिए, उसके बाद ही इस रबड़ को अच्छे से लगाइए। इससे क्या होगा कि हम लोग की वॉशिंग मशीन खराब नहीं होगा। अगर रबड़ में थोड़ा बहुत भी पानी रहेगा तो वो वॉशिंग मशीन को खराब कर सकता है। मेरी अगली टिप यहाँ पर मिक्सी जार को लेकर के है। हम लोग क्या करते हैं, मिक्सी जार में अच्छे से चीज़ें पीस लेते हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है इसमें से बैड स्मेल नहीं जाती है और मिक्सी जार हम लोग का गंदा भी रहता है। तो हम लोग ऐसा क्या करें जिससे हम लोग का मिक्सी जार से जो भी बैड स्मेल आ रही है वो पूरी तरह से रिमूव हो जाए। हम लोग कई तरीके करते हैं, लेकिन आपके लिए बहुत ही अच्छा तरीका लेकर के आई हूँ। आप लोग क्या करें, घर में जो हम लोग के न्यूज़पेपर बेकार पड़े रहते हैं तो आप लोग क्या करें, उन न्यूज़पेपर का थोड़े थोड़े टुकड़े करके छोटे से आपको इस मिक्सी जार में डाल देना है। ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ़ आधा न्यूज़पेपर से ही हम लोग का काम चल जाएगा। तो यहाँ देखिए मैंने छोटे पीस करके न्यूज़पेपर अच्छे से इस मिक्सी जार में डाल दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे चाहिए थोड़ा सा नमक, जो हम लोग घर में यूज़ करते हैं, और एक चम्मच इसमें खाने वाला सोडा। तो आप लोग इस तरह से दोनों चीज़ें अच्छे मिक्स कर देंगे। तो ऐसा होता है ना, मिक्सी जार में जो हम लोग नमक और खाने वाला सोडा डालेंगे, इसको मीठा सोडा भी बोलते हैं। तो जब आप इसमें डालेंगे, उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग पानी भी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद उसके बाद हम लोग अच्छे से इसको मिक्सी जार मिक्सी मिक्सी में अच्छे से चलाएँगे। आप देखेंगे अच्छे से चलाने के बाद थोड़ी देर बाद हम लोग देखेंगे जो मिक्सी जार से हम लोग के बैड स्मेल आ रही है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा पानी डाल दिया। अगर आपको पानी और कम लगता है तो आप इसमें थोड़ा पानी और डाल दें। करीबन दो मिनट चलाने के बाद यहाँ पे देखिए जो कागज़ हम लोग ने डाला था वो एकदम महीन पेस्ट बन गया है, लुगदी इसकी बन गई है। बस ये देखो न्यूज़पेपर क्या होता है, यहाँ पे है अच्छे से इसकी क्लीनिंग करने के लिए जो बैड स्मेल आ रही है वो भी रिमूव करने के लिए बहुत ही यूजफुल है। और जो खाने वाला सोडा है, नमक, ये दोनों क्लीनिंग का बहुत ही अच्छा काम करते हैं और इससे बैड स्मेल पूरी तरह से चली जाएगी। तो यहाँ देखिए मैंने अच्छे से इसको पीस लिया था। पीसने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, इसको हटाकर मैंने यहाँ पे धुल के आपको दिखा रही हूँ। देखिए मिक्सी जार हम लोग का बहुत ही अच्छे चमक उठा है। इसमें से बैड स्मेल पहले आ रही थी वो बिल्कुल भी नहीं आ रही है। आपको खुद पता चल रहा होगा ये अच्छे से शाइन भी मारने लगा है। तो आप लोग जब न्यूज़पेपर से अच्छे से इसको चलाएँगी तो बहुत ही अच्छे से इसकी जितनी भी बैड स्मेल है वो पूरी तरह से चली जाएगी। आप लोग एक बार इसको ट्राई करके देखेंगी तभी आपको पता चलेगा ये कितना यूजफुल है। यहीं पे मैं अपनी वीडियो का एंड भी करूँगी। कल आपसे एक नई वीडियो में फिर से आकर के मिलती हूँ। आपको मेरी कोई भी टिप पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Okay, bye.